Hello students, welcome again in English class. In class 9th, your textbook is Beehive and we are going to start our second chapter, part second. ये देखिए बेटा, आप लोगों ने The Sound of Music इसका पार्ट फर्स्ट कर चुके हैं हम, एवलिन ग्लिनी वाला, और अब हम करेंगे, ये हमारे पास इसका पार्ट आ गया है सेकंड। तो यहाँ से मैं इसके बारे में आपको बता दूँ कि जो हमारे पास सेकंड पार्ट है, इसमें आप ये पिक्चर्स आप देख लीजिए। और जैसा कि आपने पहले पार्ट में देखा था कि वो भी म्यूजिक से संबंधित था, और ये पार्ट भी हमारे पास म्यूजिक से संबंधित है। दोनों ही पार्ट जो है डेब्रो कोहली के द्वारा रिटर्न है और म्यूजिक के बारे में है। पहला पार्ट एवलिन ग्लिनी के बारे में, और सेकंड हमारे पास जो चैप्टर है बेटा, ये उस्ताद बिस्मिल्लाह खान हमारे इंडिया से रिलेटेड है। वो हमने देखा था कि भाई रॉयल एकेडमी यानी हम कहेंगे ब्रिटेन से संबंधित है, एक म्यूजिशियन है जिस लड़के का नाम एवलिन ग्लिनी है। और ये जो चैप्टर है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के बारे में हमें बताया जाएगा। ये दो वाद्य यंत्र आप देख लीजिए, ये देखिए, ये बेटा पुंगी जिसे आप बीन कहते हो, ये है सहनाई। तो सहनाई जैसे आप लोगों ने नाम सुना, तो सहनाई वास्तव में हमें ऐसा लगता है वर्ड है जो बड़ा ही हमें सुनने में और अच्छा लगता है। तो चलिए हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट स्टेंजा हमारे पास है, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ध्यानपूर्वक देखेंगे इसे। Emperor Aurangzeb banned the playing of a musical instrument called the pungi in the royal residence, for it had a shrill, unpleasant sound. यहाँ पर एम्परर औरंगजेब यानी सम्राट औरंगजेब जो है उसने बैन कर दिया प्लेइंग ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, जो हमारा संगीत में वाद्य यंत्र था जिसे पुंगी कहा जाता था, उसको बैन कर दिया, प्रतिबंध लगा दिया। कहाँ? इन द रॉयल रेजिडेंस, कि भाई शाही घराने के अंदर ये नहीं बज सकता। For it had a shrill, कारण बताया कि भाई उसकी एक तीखी और असुहानी सी आवाज़ है जिसका नाम पुंगी कहा जाता है, उस पर बैन कर दिया उसने। Pungi became the generic name for reeded noise makers. बताया गया है पुंगी जो है उसके बारे में बताया गया है कि भाई ये एक ऐसा वाद्य यंत्र था जो बाँस के बने हुए रीडेड, उस जो बाँस से बने हुए वाद्य यंत्र हुआ करते थे उन्हें पुंगी का नाम दे दिया जाता था। Few had thought that it would one day be revive. और जब उस पर बैन हो गया तो कुछ लोग सो, ने सोचा था कि एक न एक दिन ये रिवाइव होगा। रिवाइव का मीनिंग होता है पुनर्जीवित, इसमें बदलाव होगा। A barber of a family of professional musician, बताया गया है कि एक नाई का परिवार जिसका व्यवसाय मुख्यतः संगीत हुआ करता था, who had access to the royal palace, जो अक्सर शाही घराने यानी हम कहीं महल में जाता था, डिसाइडेड टू इम्प्रूव, उसने फैसला लिया the tonal quality of pungi, कि पुंगी की जो आवाज़ की जो क्वालिटी है उसको वो इम्प्रूव करेगा, उसमें कुछ हम कहेंगे कि भाई सुधार करेगा। ही चूज ए पाइप, उसने एक पाइप चूज की with a natural hole stem, जिसके अंदर वास्तव में प्राकृतिक एक छिद्र होता था। That was longer, जो लंबी हुआ करती थी, एंड ब्रॉडर, और चौड़ी हुआ करती थी, then the पुंगी, पुंग की अपेक्षा, and made seven holes on the part of the pipe, और उस पाइप के अंदर बताया जाता था उसने सात होल बना दिए। When he played on it, और जब उसने उसे बजाया, closing and opening some of these holes, इन कुछ होल्स को बंद करते हुए और खोलते हुए, soft and melodious sound were produce. तो बताया गया बेटा उससे बड़ी ही मनमोहक आवाज़ उत्पत्ति या हम कहेंगे कि निकली। He played the instrument before royalty and everyone was impressed. और उसने उस वाद्य यंत्र को शाही घराने में उसे बजाया और हर किसी ने उसकी तारीफ की। The instrument so different from the pungi, ये जो वाद्य यंत्र था पुंगी से बड़ा ही अलग था। Had to be given a new name, और इसको एक नया नाम दिया गया। एज द स्टोरी गोज, जैसा कि कहानी बताती है, since it was first played in the Shah's chamber, कि इसे पहली बार शाह के कक्ष में बजाया गया, चैम्बर में बजाया गया, and was played by a nai, और नाई ने इसे बजाया। The barber, जिसे हम नाई कहते हैं, the instrument was named shehnai, तो इस इंस्ट्रूमेंट का नाम शहनाई रखा गया। सेकंड पार्ट आइए, तो अभी हमें पता लगा भाई शहनाई का आविष्कार हुआ कैसे। The sound of a shehnai began to be considered auspicious.
शहनाई की आवाज़ आमतौर पर बड़ी ही शुभ समझी जाती है। एंड फॉर दिस रीज़न, और इसी कारण से it is still played in temple, ये आज भी मंदिरों में बजाई जाती है। And it is an indispensable component of any North Indian wedding, और आज भी ये उत्तर भारत के अंदर जो शादी समारोह होते हैं उसका एक अभिन्न अंग है, यानी शादी समारोह में इसे बजाया जाता है। इन द पास्ट, अतीत में shehnai was part of naubat और traditional ensemble of nine instrument found at royal court. अतीत में बताया जाता है शहनाई जो है वो नौबत का एक हिस्सा हुआ करती थी, यानी परंपरागत जो शाही दरबार के अंदर नौ रत्न होते थे उनमें एक हुआ करती थी। Till recently it was used only in temples, और अब भी ये हम ये कहेंगे मंदिरों के अंदर बजाई जाती है, एंड वेडिंग्स और शादियों में बजाई जाती है। The credit for bringing this instrument on the classical stage goes to Ustad Bismillah Khan. इस वाद्य यंत्र का शास्त्रीय संगीत के मंच पर लाने का सारा श्रेय सारा श्रेय उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को जाता है। Thank you so much. Again I want to say that have a nice day and I am Heera Lal sir from International School Rajpura. Thank you बेटा।